नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel success guru mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रीतिकाल का प्रकरण दो आज हमें पढ़ना है। पहले प्रकरण में हमने देखा था जो रीतिकाल की जितनी भी बहुत मतलब सामान्य बातें थी, किस तरह से रीतिकालीन कवियों ने कवित्व कवित्व की ओर ज़्यादा ध्यान दिया, कोई मौलिकता नहीं हो पाई, ये सब बातें हमने उसमें कारण सहित जानी थी। अब आज हम आगे चलते हैं प्रकरण दो में, ठीक है। चलिए देखते हैं। हिंदी साहित्य की गति का जो ऊपर संक्षिप्त उल्लेख हुआ, उसे रीतिकाल की सामान्य प्रवृत्ति का पता चल सकता है। अब इस काल के मुख्य कवियों का विवरण दिया जा रहा है। ध्यान रखिएगा, पहले में ज़्यादातर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि पहला जो प्रकरण होता है उसमें सामान्य प्रवृत्तियां ही देते हैं, और अब जब इसका दूसरा प्रकरण है तो इसमें कवियों का विवरण दिया गया है। सबसे पहले दिया गया है चिंतामणि त्रिपाठी का, ठीक है। शुक्ल जी ने सबसे पहला विवरण चिंतामणि त्रिपाठी का दिया है। ये तिकवापुर जिला कानपुर के रहने वाले और चार भाई थे, ठीक है। चिंतामणि त्रिपाठी कानपुर के रहने वाले थे, कानपुर में तिकवापुर के, और ये चार भाई थे, चिंतामणि, भूषण, मतीराम और जटाशंकर। जिसमें चिंतामणि, भूषण और मतीराम को तो आप जान ही रहे हैं, जटाशंकर इनके एक और भाई थे। चारों कवि थे, जिनमें प्रथम तीन तो हिंदी साहित्य में बहुत ही यशस्वी हुए। इनके पिता का नाम रत्नाकर त्रिपाठी था। कुछ दिनों से यह बात उठाया गया है कि भूषण ना तो चिंतामणि और मतीराम के भाई थे और ना शिवाजी के दरबार में थे। कुछ शुक्ल जी कह रहे हैं कुछ दिनों से इस प्रकार का विवाद उठ खड़ा हुआ है कि जो भूषण थे वो चिंतामणि या मतीराम के भाई नहीं थे और शिवाजी शिवाजी के दरबार में भी नहीं थे। पर इतनी प्रसिद्ध बात का जब तक पर्याप्त विरुद्ध प्रमाण ना मिले तब तक वह अस्वीकार नहीं की जा सकती है। यानी कि इस बात को रामचंद्र शुक्ल जी अस्वीकार नहीं करते। वो कह रहे हैं कि बात बहुत बड़ी, बहुत प्रसिद्ध है और जब तक इसके लिए बिल्कुल ठोस प्रमाण ना मिले तब तक इसको अस्वीकार नहीं किया जा सकता। चिंतामणि का जन्मकाल संवत सोलह सौ छाछठ। चिंतामणि थे, देखिए तीन ट्रिपल छक्के दिखाई दे रहे हैं, थ्री सिक्स हैं चिंतामणि की डेट ऑफ बर्थ में, के लगभग कविता काल लगभग सत्रह सौ के आसपास ठहरता है। सत्रह सौ से ही ध्यान दीजिएगा, इनका जो कविता काल आरंभ हुआ सत्रह सौ से शुरू हुआ, सत्रह सौ से ही रीति काल का शुक्ल जी ने आरंभ माना है। इनका कवि कुल कल्पतरु नामक ग्रंथ सत्रह सौ सात का लिखा है, ठीक है।
इनके संबंध में शिव सिंह सरोज में लिखा है कि ये बहुत दिनों तक नागपुर में सूर्यवंशी भोसला मकरंद शाह के यहाँ रहे और उन्हीं के नाम पर छंद विचार नामक पिंगल का एक बहुत भारी ग्रंथ बनाया। चिंतामणि जी के साथ तो अब समस्या थोड़ी सी ये हो जाती है कि इन्होंने जो छंद विचार बनाया ये किसके नाम पे बनाया? उन्होंने बनाया सूर्यवंशी भोसला शाह मकरंद भोसला मकरंद शाह के लिए बनाया छंद विचार। यानी ये जो सूर्यवंशी मकरंद शाह थे, इनके इनके ऊपर इन्होंने छंद में विचार किया। इसको आप ऐसे याद रख सकते हैं ना। और काव्य विवेक और कविकुल कल्पतरु, काव्य प्रकाश और रामायण, ये पांच ग्रंथ इनके बनाए हुए हमारे पुस्तकालय में मौजूद हैं। शुक्ल जी इनके बनाए पांच ग्रंथ बता रहे हैं। एक छंद विचार, काव्य विवेक, काव्य कुल कल्पतरु, जिसमें काव्य कुल कल्पतरु बहुत ज्यादा पूछा जाता है, फिर काव्य प्रकाश, रामायण, ठीक है। इनकी बनाई रामायण कवित्व और नाना अन्य नाना छंदों में बहुत अपूर्व है। अपूर्व मतलब बहुत ही बढ़िया है। बाबू रुद्र शाही सोलंकी, शाह जहां बादशाह और जैनदी अहमद ने इनको बहुत दान दिए। इन्होंने अपने ग्रंथ में कहीं कहीं अपना नाम मणिमाल भी बताया है, ध्यान रखिएगा। चिंतामणि ने अपना नाम चिंतामणि माल, आप इसको नाम ही ऐसे याद रख सकते हैं, चिंतामणि माल, है ना। इन्होंने अपना नाम कहीं कहीं मणिमाल भी बताया है। इसके ऊपर ये विवरण, ऊपर के विवरण से ये स्पष्ट है कि चिंतामणि ने काव्य के सब अंगों पे ग्रंथ लिखे। इनकी भाषा ललित और सानुप्रास होती थी। अवध के पिछले कवियों की भाषा देखते हुए इनकी भाषा विशुद्ध दिखाई पड़ती थी। मतलब पहले के अगर कवियों से, अवधि कवियों से इनका कंपैरिजन किया जाए, तुलना की जाए, तो इनकी ज़्यादा शुद्ध भाषा समझ आती थी। विषय वर्णन प्रणाली भी मनोहर है। ये वास्तव में उत्कृष्ट कवि थे। अच्छा, मैं बताऊं, रीति काल के मैं सारे पद नहीं पढ़ूंगी, कुछ ही पद पढ़ूंगी, बहुत सारे हैं, पढ़ते पढ़ते बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। रचना के कुछ नमूने हैं। ए ही उदारत हैं जिन्हें ते परे मोह महोदधि के जल फेरे, जे इनको पल ध्यान धरे मन ते न परे कबहू जम घेरे। राजे जमा राजे उमा रमनी उपधान अभय बरदान रहे जन नेरे। है बल भार उदंड भरे हरि के भुज दंड सहायक मेरे। हरि के भुज दंड सहायक मेरे, चिंतामणि जी की ये पंक्तियां हैं। ये देख लीजिए, पूरी नहीं पढ़ूंगी। एक आज जो एक आज मैं कुंदन बेल सखी मन मंदिर में रुचि वृंद भरे, कुरविंद के पल्लव इंदु तहां अरबिंदन ते मकरंद झरे। बहुत ज्यादा पूछा जाता है।
उत उत बुंदन ते मुक्ता गन हवे फल सुंदर द्वय पर आनी परे, लखियो दुति कंद आनंद कला नंद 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 शिलाद्रव रूप धरे। देख लीजिएगा, उसके बाद के कुछ और पद दिए हुए हैं इनके। इसके बाद दूसरे नंबर पे शुक्ल जी वर्णन करते हैं बेनी का, ठीक है, पहले चिंतामणि फिर बेनी का। ये असनी के बंदीजन थे और संवत 1700 के आसपास विद्यमान थे। संवत 1700 में उनका मतलब बताया कविता काल प्रारंभ हुआ है ना, याद है, उनका जन्म हुआ है संवत सोलह सौ छाछठ में और 1700 में उन्होंने कविता आरंभ की थी। पहली कविता 1707 के आसपास शायद टाइम बताया। इनका कोई ग्रंथ नहीं मिलता, पर फुटकल कविता बहुत से सुने जाते हैं, जिनसे ये अनुमान होता है कि इन्होंने नक्सिक और षट ऋतु पर पुस्तकें लिखी होंगी। कविता इनकी साधारणता अच्छी होती थी, भाषा चलती होने पर भी अनुप्रास युक्त होती थी। उदाहरण इनके भी नीचे दिए हुए हैं। अच्छा, रीतिकालीन कवियों की जैसे आपको पहले ही उन्होंने भी बताया, शुक्ल जी ने भी, कि लगभग एक तरह का इन्होंने लिखा है, कुछ बारीक अंतर करने की कोशिश नहीं की, इसलिए पदों को पहचानने में बड़ी दिक्कत होती है, ये थोड़ा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। चेहरे सिर पे छवि मोर पखा, उनकी नत के मुखता ठहरे, फहरे पियरो पटबेन इते, उनकी चुनरी के झबा झहरे। रस अंग रस रंग भिरे अभिरे है तमाल दऊ, रस ख्याल चहे लहरे, नित ऐसे स्नेह सुराधि कसाम, हमारे हिये में सदा बिहरे। ये देख लिए लीजिए। कवि बेनी कवि बेनी नई उनटी है गटा, मुरवा बन बोलत कूकनरी, चेहरी बिजरी क्षिति मंडल छवे लहरे मन मैन भभूकनरी। पहिरो चुनरी चुन के दुलहिन संग लाल के झुलहु झूरन सी। ये किसकी है? बेनी जी की पंक्तियां हैं। अब और भी हैं इनको। रिसुपावस यूं ही बितावत हो मरिहो फिर बावरी हुकन सी हुकनरी, ठीक है। चिंतामणि जी, बेनी जी तीसरे नंबर पे बात कर रहे हैं शुक्ल जी महाराजा जसवंत सिंह की। ये मेवाड़ के प्रसिद्ध महाराजा थे और जो अपने समय के सबसे प्रतापी हिंदू नरेश थे और जिनका भय औरंगजेब को बराबर बना रहता था। जसवंत सिंह का भय औरंगजेब को भी बराबर बना रहता था। इनका जन्म सोलह सौ तिरासी में हुआ था। ये शाहजहां के समय कई लड़ाइयों पर जा चुके थे, ठीक है। औरंगजेब को भी इनका भय बना रहता था और शाहजहां काल से ये कई लड़ाइयों में भाग ले चुके थे।
महाराज गज सिंह के ये दूसरे पुत्र थे और इनकी मृत्यु के उपरांत संवत सोलह सौ पचानवे में गद्दी पर बैठे थे। इनके बड़े भाई अमर सिंह अपने उद्वत स्वभाव के कारण पिता द्वारा अधिकारच्युत कर दिए गए थे। जो इनके बड़े भाई थे जसवंत सिंह के अमर सिंह, इनका क्योंकि स्वभाव अच्छा नहीं था, थोड़ा वैसा था, तो इनके पिताजी ने इनको सभी अधिकारों से मतलब सारे अधिकार उनसे छीन लिए थे। महाराजा जसवंत सिंह बड़े अच्छे साहित्य मर्मज्ञ और तत्व ज्ञान संपन्न पुरुष थे। उनके समय में राज्य भर में विद्या की बड़ी चर्चा रही और अच्छे अच्छे कवियों और विद्वानों का बराबर समागम होता रहा। महाराज ने स्वयं तो अनेक ग्रंथ लिखे ही, अनेक विद्वानों और कवियों से न जाने कितने ग्रंथ लिखवाए। औरंगजेब ने इन्हें कुछ दिनों के लिए गुजरात का सूबेदार बनाया था। डरता भी था औरंगजेब इनसे। वहां शाइस्ता खां के साथ ये छत्रपति शिवाजी के विरुद्ध दक्षिण भेजे गए थे, है ना। कहते हैं कि चढ़ाई में शाइस्ता खां की जो दुर्गत हुई वह बहुत कुछ इन्हीं के इशारे से हुई थी। अंत में ये अफगानों के सर काटने के लिए काबुल भेजे गए, जहां संवत सोलह सौ सत्रह सौ पैंतालीस में इनका परलोकवास हो गया। जसवंत सिंह की भी कहानी यहाँ खत्म हो जाती है। चिंतामणि, बेनी, जसवंत सिंह, ये एक सेकेंड, उन्हीं का अभी आगे और विवरण दिया है। ये हिंदी साहित्य के प्रधान आचार्यों में माने जाते हैं और इनका भाषा भूषण, भाषा भूषण जसवंत सिंह आप सभी ने याद किया होगा। ग्रंथ अलंकारों पर बहुत ही प्रचलित पाठ्य ग्रंथ रहा है। ये प्रश्न पूछा जा चुका है। भाषा भूषण एक प्रचलित पाठ्य ग्रंथ रहा है, पढ़ाने योग्य, जिससे अलंकारों के बारे में शिक्षा दी जाती थी। इस ग्रंथ को इन्होंने वास्तव में आचार्य के रूप में लिखा है, कवि के रूप में नहीं। अभी ये चीज ध्यान रखिएगा, जसवंत सिंह ने जो भाषा भूषण लिखा है वो वास्तव में आचार्य रूप में लिखा है, कवि रूप में नहीं। प्राक कथन में इस बात का उल्लेख हो चुका है कि रीतिकाल के भीतर जितने लक्षण ग्रंथ लिखने वाले हुए वे वास्तव में कवि थे और उन्होंने कविता करने के उद्देश्य से ही वे ग्रंथ लिखे थे, ना कि विषय प्रतिपादन की दृष्टि से। पर महाराज जसवंत सिंह इस नियम का अपवाद थे और जब भी कोई नियम का अपवाद होगा वो आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। वे कहते आचार्य की हैसियत से हिंदी साहित्य के क्षेत्र में आए, कवि की हैसियत से नहीं। ठीक है, उन्होंने अपना भाषा भूषण बिल्कुल चंद्रालोक की छाया पर बनाया और उसी की संक्षिप्त प्रणाली का अनुसरण किया। इस प्रकार चंद्रालोक को वह प्रायः एक ही श्लोक के भीतर लक्षण और उदाहरण दोनों का सन्निवेश है। उसी तरह भाषा भूषण में भी प्रायः एक ही दोहे में लक्षण और उदाहरण दोनों रखे गए। ठीक, भाषा ये ध्यान रखिएगा, भाषा भूषण किसका छाया पर बना? चंद्रालोक की छाया पर बना।
यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है इनकी मृत्यु और विशेषता है इनके जन्म का समय, क्योंकि आपको क्रम से लगाने को आ सकते हैं कवि। उसके बाद इनकी रचनाएं आपको याद होनी चाहिए। उसके बाद जो भी कुछ स्पेशल एक आध लाइनें लिख दी जाती हैं वो आपको इनके बारे में पता होनी चाहिए, रटी नहीं होनी चाहिए, आपको पता होनी चाहिए। और उसके बाद आपको इनके पद्य पता होने चाहिए, क्योंकि वो भी आते हैं। अगर आप परीक्षा की दृष्टि से तैयारी कर रहे हैं तो आपको इतना कुछ तैयार होना चाहिए। इससे विद्यार्थियों को अलंकार कंठ करने में बड़ा सुविधा हो गया। अलंकार कंठ करने में मतलब अलंकारों को याद करने में बड़ा ही आराम हो गया। और भाषा भूषण हिंदी काव्य रीतियों के अभ्यासियों के बीच वैसा ही सर्वप्रिय हुआ जैसे संस्कृत के विद्यार्थियों के बीच चंद्रालोक। बहुत अच्छे से लिखा गया। अब सोचिए एक ही श्लोक में उन्होंने लक्षण भी दे दिया, उदाहरण भी दे दिया, तो बच्चों को याद करने में तो आराम होगा ही। चंद्रालोक भी इसी प्रकार का था तो संस्कृत के विद्यार्थियों को अच्छा लगा, भाषा भूषण भी इसी प्रकार का था तो ये आ, हिंदी के आ, रीति जो अभ्यासी थे उनको बहुत अच्छा लगा। भाषा भूषण बहुत छोटा सा ग्रंथ है और ऐसी चीज़ें तो हम लोगों को याद करने में वैसे भी अच्छी लगती हैं ना। भाषा भूषण के अतिरिक्त जो और ग्रंथ इन्होंने लिखा है वह वे तत्व ज्ञान संबंधी है, है ना। जैसे अपरोक्ष सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, आनंद विलास, सिद्धांत बोध, सिद्धांत बोध सार, प्रबोध चंद्रोदय नाटक, ये सारे किस पे? तत्व ज्ञान पे आधारित हैं। अब आप ये देख सकते हैं कि जब ये नाटक आपको दिए जाएं या मतलब ये दिए जाएं, नाम से ही कुछ काफ़ी कुछ क्लियर हो रहा है, अपरोक्ष सिद्धांत, अनुभव प्रकाश, तो इस बेस पे भी आप इनको कई बार पहचान सकते हैं। ये तत्व ज्ञान संबंधी हैं और तत्व ज्ञान के अच्छे जानकार जसवंत सिंह ही थे। वे ये सब ग्रंथ भी पद्य में ही हैं जिनसे पद्य रचना की पूरी जिनमें पद्य रचना की पूरी निपुणता प्रकट होती है। पर साहित्य से जहाँ तक संबंध है वे आचार्य या शिक्षक के रूप में ही हमारे सामने आते हैं। मतलब पद्य रचना में भी वो निपुण थे, लेकिन वो हमारे सामने एक आचार्य या शिक्षक के रूप में ही आते हैं। अलंकार निपुणता इनकी पद्धति का परिचय कराने के लिए भाषा भूषण के दो दोहे नीचे दिए जा रहे हैं। मतलब ये कितने निपुण थे ये नीचे दोहों द्वारा आपको बताया जा रहा है। अब देखिए इनके शब्दों को आप देखिएगा। अत्युक्ति अलंकार अत्युक्ति यह वर्णत अतिशय रूप, जाचक तेरे दानते भय कल्पतरु भूप। पर्यस्तापानुभूति पर्यस्त जो गुण एक को सो विषय आरोप, होई सुधाधर नहीं यह वदन सुधाधर ओप। ठीक है, ये दोहे चंद्रालोक के इन श्लोकों की सुस्पष्ट छाया हैं। मतलब बिल्कुल साफ साफ इन्हीं दोहों का ये कहिए अनुवाद एक तरह से चंद्रालोक के दोहों का कर दिया गया है।
भाषा भूषण पर पीछे तीन टीकाएं रची गई हैं। अलंकार रत्नाकर नाम की टीका जिसे वंशीधर ने संवत सत्रह सौ बानवे में बनाया, दूसरा टीका प्रताप शाही का और तीसरा टीका गुलाब सिंह की चंद्रिका भूषण चंद्रिका है। ठीक है, तीन टीकाएं हैं प्रसिद्ध, अलंकार रत्नाकर, वंशीधर और दूसरा प्रताप शाही ने बनाया जिसका नाम नहीं दिया, तीसरा गुलाब कवि ने जिसका नाम है भूषण चंद्रिका। अब आ जाते हैं हमारे बिहारी लाल, बहुत ही प्रसिद्ध हैं, चौथे नंबर पे हैं। पहले नंबर पे हम पढ़ के आए हैं उनको चिंतामणि को, दूसरे थे बेनी, बेनी है ना, बेनी के बाद आए जसवंत सिंह। ठीक, अब जसवंत सिंह के बाद बिहारी कूदे, देखिए ये क्या कह रहे हैं। बिहारी लाल ये मथुरे माथुर चौबे कहे जाते हैं। इनका जन्म ग्वालियर के आसपास बसुआ गोविंदपुर गांव में संवत 1660 के लगभग माना जाता है। ठीक है, सोलह सौ देखिए सोलह सौ साठ में ये जन्मे, चिंतामणि का सोलह सौ छाछठ दिए थे। एक दोहे के अनुसार इनकी बाल्यावस्था बुंदेलखंड में बीती और तरुणावस्था यानी कि युवावस्था ये अपने ससुराल मथुरा में आकर रहे। अनुमानता ये 1720 तक विद्यमान रहे, वर्तमान रहे यानी जीवित रहे। ये जयपुर के राजा मिर्जा राजा जय शाह मतलब महाराज जय सिंह के दरबार में रहा करते थे। कहा जाता है कि जिस समय ये कवीश्वर जयपुर पहुंचे उस समय महाराज अपनी छोटी रानी के प्रेम में इतने लीन रहा करते थे कि राजकाज देखने के लिए महलों के बा, बाहर निकलते ही नहीं थे। बहुत प्रसिद्ध बात है, आप सभी को पता होगी। पर सरदारों की सलाह से बिहारी ने यह दोहा इस प्रकार महाराज के पास भीतर भिजवाया। कौन सा दोहा भिजवाया ये भी आप सबको पता होगा, हम पढ़े दे रहे हैं। ठीक है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली स्यो ही बंध्यो आगे कौन हवाल। कहते हैं कि इस पर महाराज बाहर निकले और तभी से बिहारी का मान बहुत अधिक बढ़ गया। महाराज ने बिहारी को इस प्रकार के सरस दोहे बनाने की आज्ञा दी, मतलब उन्होंने कहा और ऐसे ही सरस दोहे बनाओ। बिहारी दोहे बनाकर सुनाने लगे और प्रति दोहे पर एक असरफी मिलने लगी। इन्हें एक दोहे पर महाराज एक दोहे पर एक असरफी देते थे। इस प्रकार 700 दोहे बने जो संग्रहित होकर बिहारी सतसई के नाम से प्रसिद्ध हुए, है ना। बिहारी सतसई हमारे काम आई और जो असरफी सतसई थी वो बिहारी जी के काम आई।
श्रृंगार रस के ग्रंथों में जितनी ख्याति और जितना मान बिहारी सतसई का हुआ उतना किसी और का नहीं। इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न माना जाता है, ठीक है। वही मैं कह रही हूँ, ये रत्न हमें मिले बिहारी सतसई के और असरफी बिहारी जी को मिली। इनकी पचासों टीका रची गई। इन टीकाओं में चार पांच टीकाएं तो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। कृष्ण कवि की टीका जो कवित्तों में है, हरिप्रकाश टीका, लल्लू जी लल्लू लाल जी की लाल चंद्रिका, सरदार कवि की टीका और सुरति मिश्र की टीका, इतनी टीकाएं जो बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हैं। इन टीकाओं के अतिरिक्त बिहारी के दोहों के भाव पल्लवित करने वाले छप्पे, कुंडलियां, सवैयां आदि अन्य कई कवियों ने रचे। पठान सुल्तान की कुंडलियां इन दोहों पर बहुत अच्छी हैं, पर अधूरी हैं, पूरी नहीं बनाई हैं, कुछ दोहे छूटे हुए हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कुछ और कुंडलियां रचकर पूर्ति करनी चाहिए थी। मतलब इनकी पठान सुल्तान की जो कुंडलियां अधूरी रह गई थी उसको कौन पूरी करना चाह रहा था? भारतेंदु हरिश्चंद्र। चाहिए थी पर शायद हुई नहीं है। पंडित अंबिका दत्त व्यास ने बिहारी विहार में सब दोहों को के भावों को पल्लवित करके रोला छंद लगाए हैं, ठीक। अब ये तथ्य आपको एक जगह या लिख के याद करने पड़ेंगे क्योंकि पूछ लिए जाते हैं और ऐसे सुनने से आपको यादों नहीं होंगे। पंडित परमानंद ने श्रृंगार सप्तही सप्तशती नाम के दोहों का संस्कृत अनुवाद किया है। आप जिसके पास मेरी किताब होगी उसमें तो सब अलग ये सब दिया ही हुआ है, वो आराम से वहां से पढ़ लेगा। यहाँ तक कि उर्दू शेरों में भी अनु, एक अनुवाद थोड़े ही दिन पहले बुंदेलखंड के मुंशी देवी प्रसाद यानी प्रीतम ने लिखा था। उर्दू शेरों में भी इसका अनुवाद हुआ है बिहारी सतसई का, सोच लीजिए। इस प्रकार बिहारी सतसई संबंधी एक साहित्य ही खड़ा हो गया, इतना लिखा गया है। इतने से ही इस ग्रंथ की सर्वप्रियता का अनुमान हो जाता है। बिहारी का सबसे उत्तम और प्रमाणिक संस्करण बड़ी मार्मिक टीका के साथ थोड़े दिन हुए प्रसिद्ध साहित्य मर्मज्ञ और ब्रज भाषा के प्रधान आधुनिक कवि बाबू जगन्नाथ रत्नाकर ने निकाला था, ठीक है, जगन्नाथ रत्नाकर ने। अब देखिए, जितने श्रम और जितनी सावधानी के साथ संपा, यह संपादित हुआ, आज तक हिंदी का और कोई ग्रंथ नहीं हुआ है। बहुत बड़ी बात कही गई है। आ, किसके लिए की गई है? रा, जो राज बाबू जगन्नाथ रत्नाकर ने इनके लिए जो टीका लिखा ना, ये शुक्ल जी कह रहे हैं सबसे ज़्यादा प्रमाणिक था और बहुत साफ श्रम और सावधानी के साथ लिखा गया था। लाइन पूछी जाती है इसलिए ध्यान रखिएगा इसको।
बिहारी ने इस सतसई के अतिरिक्त और कोई ग्रंथ नहीं लिखा, मात्र एक ग्रंथ लिखा है, कभी कंफ्यूज मत होइएगा। यही एक ग्रंथ उनकी इतनी बड़ी कीर्ति का आधार है। ये बात साहित्य के क्षेत्र में इस तथ्य की स्पष्ट घोषणा कर रहा है कि किसी कवि का यश उसकी रचनाओं के परिमाण का हिसाब नहीं होता है, गुण के हिसाब से होता है। मतलब ये नहीं है कि आप लिख लिख के लिख लिख के ग्रंथ भरते रहिए, उससे आपको यश की प्राप्ति नहीं होती है, गुणों के हिसाब से यश की प्राप्ति होती है। मुक्तक कविता में जो गुण होना चाहिए वह बिहारी के दोहों में अपने चरम उत्कर्ष को पहुंचा है। बिहारी जी की जो तारीफ की आप बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा, बिहारी जी की तारीफ हमारे पेपरों में बहुत पूछी जाती है, इसमें कोई संदेह नहीं। मुक्तक के प्रबंध के समान रस की धारा नहीं रहती जिसमें कथा प्रसंग की परिस्थिति में अपने को भूला हुआ पाठक मग्न हो जाता है और हृदय में एक स्थायी भाव ग्रहण कर लेता है। भाई जब आप कोई कहानी सुनते हैं तो कहानी में एक बंध जाते हैं, मतलब आपको ये जिज्ञासा रहती है कि आगे क्या होगा। इससे जो होता है पाठक, दर्शक या श्रोता वो बंध जाता है कथा में, ठीक है। प्रबंध काव्य में ऐसा ही होता है कि वहाँ पे आपको एक पूरा प्रबंध मिलता है, है ना। लेकिन मुक्तक में क्या होता है, मुक्तक में कोई कथा तो चल नहीं रही होती है कि आपको बांधे रख के, फिर भी अगर वो बांधे रख रही है तो ये उसकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसमें तो रस के छोटे रस के ऐसे छींटे पड़ते हैं जिनसे हृदय कलिका थोड़ी देर के लिए खिल उठती। समझिए बात को, इसको आप जब सोचेंगे ना तब आपको जल्दी से याद हो जाएगा। प्रबंध काव्य की तरह मुक्तक नहीं है, क्योंकि यहाँ मुक्तक में कोई प्रबंध तो है नहीं, वो तो मुक्त है। इसमें क्या होता है, रस के मतलब छींटा पड़ा, मन खुश हुआ थोड़ी देर के लिए। तभी शुक्ल जी कह रहे हैं यदि प्रबंध काव्य एक वनस्थली है, पूरी वनस्थली है जहां पर आप घूमकर आनंद ले सकते हैं, तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। इसी से ये सभा समाजों के लिए अधिक उपयुक्त होता है, है ना। अब आप भी समझ रहे हैं गुलदस्ता सभा समाजों के लिए अधिक उपयुक्त होता ही है, याद रखिएगा। उसमें उत्तरोत्तर अनेक दृश्यों द्वारा संगठित पूर्ण जीवन या उसके एक किसी पूर्ण अंग का प्रदर्शन नहीं होता, बल्कि कोई एक रमणीय खंड दृष्टि इस प्रकार सहसा सामने ला दिया जाता है कि पाठक या श्रोता कुछ क्षणों के लिए मंत्रमुग्ध सा हो जाता है, है ना। कोई कहानी तो होती नहीं है उसमें। इसके लिए कवि को अत्यंत मनोरम वस्तुओं और व्यापारों का एक छोटा सा स्तवक कल्पित कर उन्हें अत्यंत संक्षिप्त और सशक्त भाषा में प्रदर्शित करना पड़ता है। कठिन काम होता है। अतः जिस कवि में कल्पना की समाहार शक्ति के साथ भाषा की समाहार शक्ति जितनी अधिक होगी, उतना ही वह मुक्तक रचना में सफल होगा। यदि भाषा पे पकड़ नहीं मजबूत है तो मुक्तक बहुत कठिन हो जाएगा और उतना सफल भी नहीं होगा, क्योंकि उसमें आपको थोड़े से में ही बहुत कुछ कह देना है ना।
ये क्षमता बिहारी में पूर्ण रूप से विद्यमान थी। इसी से वे छोटे से छोटे छंद में इतना रस भर सकें। इनके दोहे क्या रस के छोटे रस के छोटे छोटे छींटे हैं। इसी से किसी ने कहा है, सतसैया के दोहरे जे नावक के तीर, देखन में छोटे लगे बेंधे सकल शरीर। बिहारी जी की रस व्यंजना का पूर्ण वैभव उनके अनुभावों के विधान में दिखाई पड़ता है। अधिक स्थलों पर तो इनकी योजना की निपुणता और उक्ति कौशल्य के उक्ति कौशल के दर्शन होते हैं, पर इस विधान को इनकी कल्पना की मधुरता झलकती है। अनुमानों और हावों के भावों होना चाहिए। भावों की ऐसी सुंदर योजना कोई श्रृंगारी कवि नहीं कर सका है। नीचे की भाव भरी सजीव मूर्तियां देखिए। बहुत प्रसिद्ध दोहे हैं ये बिहारी जी के, सबको याद होने चाहिए, पता होने चाहिए। बतरस लालच लाल की मुरली धैरी लुकाए, लुकाए मतलब छुपा के होता है। सौह धरे भौहन हंसे, देन कहे नटी जाए। नासा मोरी नचाए द्रग, कर काका की सौह, कांटे सी कसके हिये गड़ी कटीली भौह। ललन चलन सुन पालनू में असुआ झलके आई, लई लखाई ना सखिन है झूठे ही जमुहाई। अब देखिए आगे क्या कह रहे हैं। भाव व्यंजना या रस व्यंजना के अतिरिक्त बिहारी जी ने विषय वस्तु व्यंजना का भी सहारा सहारा भी बहुत लिया है। अब ये इंपॉर्टेंट लाइन हो जाती है, बिहारी जी ने किसका सहारा लिया है? भाव व्यंजना, रस व्यंजना के, भाव व्यंजना या रस व्यंजना के अतिरिक्त वस्तु व्यंजना का भी सहारा बहुत लिया है। विशेषता शोभा या कांति, सुकुमारता, विरह ताप, विरह की तीक्ष्णता आदि के वर्णन में। कहीं कहीं वस्तु व्यंजना औचित्य की सीमा का उल्लंघन करके खिलवाड़ के रूप में हो गई है। मतलब कहीं कहीं जैसे निम्न दोहे में, जैसे कहीं कहीं उन्होंने औचित्य नहीं, औचित्य जो उसका होता है उसको पार कर दिया, उसकी सीमा पार कर दी है। इससे क्या हुआ है, थोड़ा सा खिलवाड़ लगने लगी है चीज़ों में, उतना भाव नहीं रह गया है। जैसे पत्रा की तित पाइए वा घर के घर के चौपास, नित प्रति पुण्यो ही रहे आनन ओप उजास। अब बहुत बड़ी बात तो हो ही गई है, बहुत सारे हैं, अब आप आगे देख लीजिएगा। सारे पदों को यहाँ पे बोलना संभव नहीं है। अनेक स्थानों पर इनके व्यंगार्थ को स्फुट, स्फुटित करने वाली बड़ी क्लिष्ट कल्पना की अपेक्षित हो, मतलब आप, आपके अंदर बड़ी क्लिष्ट कठिन कल्पना करने की क्षमता होनी चाहिए। ऐसे स्थलों पर वे केवल रीत या रूढ़ी ही पाठक की सहायता करती है। जिसको रीति या रूढ़ी पता है उस चीज़ की, वही समझ सकता है, उसे पूरे प्रसंग का आक्षेप करना पड़ता है। ऐसे दोहे बिहारी में बहुत से हैं, पर यहाँ एक दो उदाहरण ही पर्याप्त होंगे। अब इस तरह के भी दोहों के उन्होंने कुछ उदाहरण दिए हैं। ढीठ परोसन ईट हवे कह जू गहे सयान, सबे संदेशे कई कईयों मुस्काहट में मान। ठीक है, आगे देख लीजिएगा। नए बिरह बढ़ती विथा खरी बिकल जिए बाल, बिलख देख पर परोसिन्यो हरसी हसी तीही काल। इन उदाहरणों से स्पष्ट है कि बिहारी का गागर में बाग सागर भरने का गुण इतना प्रसिद्ध है, वे बहुत कुछ रूढ़ी की स्थापना से ही संभव हुआ है। मतलब इन्होंने जो छोटे-छोटे दोहों में इतनी बड़ी-बड़ी बात कहती है, वो क्योंकि इन्होंने रूढ़ी लेके चले हैं और जो रूढ़ी जानता है उस चीज़ की, वो जल्दी से उसका अर्थ निकाल लेता है। इसी वजह से ये संभव भी हो पाया है रूढ़ी की स्थापना से ही, वरना इतने छोटे-छोटे दोहों में, इतनी छोटी-छोटी उसमें इतनी बड़ी-बड़ी बात कहना मुश्किल हो जाता। यदि नायिका भेद की प्रथा इतने जोर शोर से ना चली आई होती तो बिहारी को इस प्रकार की पहेली बुझाने का साहस ना होता, क्योंकि उस समय रूढ़ी ही चल रही थी नायिका भेद की, तो जो वो पहेली बुझाते थे लोगों को आसानी से समझ भी आ जाती थी। अलंकारों की योजना भी इस कवि ने बड़ी निपुणता से की है। किसी किसी दोहे में कई कई अलंकार उलझ पड़े, मतलब कई सारे एक साथ आ गए, पर उनमें का, उनके कारण उसमें भद्दापन नहीं आया है। असंगति और विरोधाभास की ये मार्मिक और प्रसिद्ध उक्तियां कितनी अनूठी हैं। अब देख लीजिए, शुक्ल जी कह रहे हैं इनमें असंगति और विरोधाभास है। इसको इस तरह से भी आप तैयार कर लीजिएगा कि इसमें अलंकार भी आपसे पूछ सकते हैं, है ना। द्रग उर्झत टूटम टूटत कुटुब जुरत चतुर चित प्रीत, परति गाठ दुर्जन हिये दई नई ये रीत। तंत्री नाद कवित रस सरस राग रंग रति रंग, अन बूढ़े बूढ़े तिरे जो बूढ़े सब अंग। ठीक, एक दो जगह काव्य, एक दो जगह व्यंग अलंकार के भी बड़े अच्छे ढंग आए हैं, से आए हैं। ठीक है, इस दोहे में रूपक व्यंग है, देख लीजिए, उठा के रख दिया जाएगा तो आपको समझ नहीं आएगा प्रश्न पूछा कहाँ से गया है। ये जो उदाहरण है ना, इसमें रूपक व्यंग दिया गया है। करे चाह सो चुटकी के करे खरे उड़नो मैन, लाज नवाए तरफत करत खूंदी सी खूंद सी नैन।
श्रृंगार के संचारी भावों की व्यंजना भी ऐसी मर्म स्पर्शनी है कि कुछ दोहे सहृदयों के मुंह से बराबर बार सुने जाते हैं। इस स्मरण में कैसी गंभीर तन्मयता है। सघन कुंज छाया सुगत शीतल सुलभ समीर, मन हवे जात आजो वहें उही जमुना के तीर। विशुद्ध काव्य के अतिरिक्त बिहारी ने सूक्तियों की भी बहुत सी सूक्तियां भी बहुत सी कही हैं, जिसमें बहुत सी नीति संबंधिनी हैं। ज़्यादातर सूक्तियां जो होती हैं वो नीति संबंधिनी होती हैं। सूक्तियों में वर्णन वैचित्रता या शब्द वैचित्र ही प्रधान रहता है, अतः उसमें कुछ एक की ही गणना असल काव्य में हो सकती है। केवल शब्द वैचित्र के लिए बिहारी ने बहुत कम दोहे रचे हैं। कुछ दोहे यहाँ दिए जाते हैं। अब कितने सारे इनके दोहे पढ़े जाएं, बहुत सारे दिए हैं मुझे लगता है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा नहीं है, चलिए देख लेते हैं। कुछ एक तो आपको बिल्कुल रटे होंगे इनके दोहे। यद्यपि सुंदर सुघर पुनि गुण को सगुणों दीपक देह, तौ प्रकाश कार्य करे तितौ तौ प्रकाश करे तितौ भिरिय जितो सनेह। कनक कनक ते सौ गुनी मादिकता अधिकाय, या खाए बौराए नर वा पाए बौराए। तो पर वारो उर्वशी सुन राधिका सुजान, तू मोहन के उर्वशी हवे उर्वशी समान। बिहारी के बहुत से दोहे आर्या सप्तशती और गाथा सप्तशती की छाया लेकर बने हैं। इस बात को पंडित पद्म सिंह शर्मा ने विस्तार से दिखाया है, पर साथ ही उन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया है कि बिहारी ने संग्रहित भावों को अपनी प्रतिभा के बल पर किस प्रकार एक स्वतंत्र और कहीं-कहीं सुंदर रूप दे दिया है। बिहारी जी ने जरूर आर्या सप्तशती और गाथा सप्तशती की छाया लेकर बनाया है, लेकिन जिस पर जिस तरह का अनुकरण बाकी कवियों ने किया है कि उसका खुद भाव तक नहीं समझ पाए और अनुकरण करके रख दिया, वैसा बिहारी जी ने नहीं किया। कहीं कहीं तो उन्होंने बड़ा ही सुंदर रूप दे दिया है। अब देखिए जो अगली पंक्ति है ये भी बराबर आपके प्रश्नों पत्रों में पूछी जाती है। बिहारी की भाषा चलती होने पर भी साहित्यिक है, वाक्य रचना व्यवस्थित है और शब्दों के रूप का व्यवहार एक निश्चित प्रणाली पर है। ये बात बहुत कम कवियों में पाई जाती है। ब्रज भाषा के कवियों में शब्दों का तोड़ मरोड़ कर विकृत करने की आदत बहुतों में पाई जाती है। भूषण और देव ने शब्दों का बहुत अंग भंग किया और कहीं कहीं गणंत के शब्दों का व्यवहार किया है। ठीक है, भूषण और सब देव के ऊपर ramchandra शुक्ल जी कह रहे हैं इन्होंने बहुत ज़्यादा शब्दों के अंग भंग किए हैं और कहीं कहीं गणंत शब्दों का भी व्यवहार किया, अपने मन से ही गढ़ लिए हैं शब्द। बिहारी की भाषा इस दोष से भी बहुत कुछ मुक्त है, मतलब उनमें ये बहुत दोष नहीं ना के बराबर पाया जाता है।
दो एक स्थल पर ही स्मर के लिए समर ऐसे कुछ विकृत रूप मिलेंगे। जो भी, जो यह भी नहीं जानते कि क्रांति को संक्रमण में जो जो ये भी नहीं जानते कि क्रांति को संक्रमण भी कहते हैं। अच्छ साफ के अर्थ में संस्कृत शब्द है। रोज रुलाई के लिए आगरे के आसपास बोला जाता है और कबीर जायसी आदि द्वारा बराबर व्यवहारित हुआ है। सोन जाई का शब्द शब्द स्वर्ण जाति से निकला है, जूही से कोई मतलब नहीं। संस्कृत में वारी और वार दोनों शब्द हैं और वार्द का अर्थ भी बादल है। ठीक है, वार्द का अर्थ क्या है? बादल। ध्यान रखिएगा, पर्यायवाची में काम आ जाएगा आपको, वो दे सक दे सकते हैं। मिलान पड़ाव या मुकाम के अर्थ में अपनी पुरानी कविता में भरा पड़ा है। चलती ब्रजभाषा में पिछानना रूप ही आता है, खटकती का रूप बहुवचन में भी यही रहेगा। आदि पचासों शब्द उनकी समझ में ना आए तो बेचारे बिहारी जी का दोष। मतलब बिहारी जी ने तो ये अति प्रचलित शब्द प्रयोग किए हैं, अब अगर किसी को वो भी नहीं आते हैं तो इसमें बिहारी जी का कोई दोष नहीं है। बिहारी ने यद्यपि लक्षण ग्रंथ के रूप में अपनी बिहारी सतसई नहीं लिखी, पर नक्सिक नायिका भेद षट ऋतु के अंतर्गत उनके सब श्रृंगारी दोहे आते हैं और कई टीकाकारों ने दोहों को इस प्रकार के साहित्यिक क्रम में रखा भी है। जैसा कि कहा जा चुका है, दोहे बनाते समय बिहारी का ध्यान लक्षणों पर अवश्य था। ठीक है, इसलिए हमने बिहारी को रीतिकाल के फुटकल कवियों पर ना रख उक्त काल के प्रतिनिधि कवियों में रखा है। शुक्ल जी ने इन्हें प्रतिनिधि कवियों में क्यों रखा है? क्योंकि इन्होंने लक्षणों पर ध्यान दिया है, लक्षणों के हिसाब से लिखा है। बिहारी की कृति का मूल्य जो बहुत अधिक आंका गया है, उसे अधिकतर रचना की बारीकी या काव्यांगों के सूक्ष्म विन्यास की निपुणता की ओर ही मुख्यतः दृष्टि रखने वाले पारखियों के पक्ष से समझना चाहिए। उनके पक्ष से समझना चाहिए कि जो किसी हाथी दांत के टुकड़े पर महीन बेल बूटों को देखकर घंटों वाह वाह किया करते हैं, पर जो हृदय के अंतस्थल पर मार्मिक प्रभाव चाहते हैं, किसी भाव की स्वच्छ निर्मल धारा में कुछ देर अपना मन मग्न रखना चाहते हैं, उनको संतोष से, उनका संतोष बिहारी से नहीं हो सकता। बिहारी की जो रचनाएं हैं वो मतलब कृत्रिम सी हैं, मतलब आप ये समझिए हाथी दांत के किसी टुकड़े पे बहुत बारीकी से बेल बूटे अगर बना दिए जाएं तो जो लोग इस तरह के बाहरी उस पे आकर्षण पे जाना चाहते हैं उन्हें बिहारी जी बहुत संतुष्ट करेंगे।
लेकिन अगर मन में, जिसको नहीं कहते मनोभावों से सहृदय होकर या फिर इस तरह का अंतस्थल में मार्मिक भाव चाहते हो, तो उन्हें बिहारी से संतोष नहीं होगा। बिहारी का काव्य हृदय की किसी ऐसी लय या संगीत का संचार नहीं करता जिसकी स्वरधारा कुछ समय तक गूंजती रहे। ठीक, यदि घुले हुए भावों के का अभ्यंतर प्रवाह बिहारी में होता तो वे एक एक दोहे पर ही संतोष ना करते। मार्मिक प्रभाव का विचार करें तो देव और पद्माकर जैसे कवित्व सवैयों का गुंजन करने वाला प्रभाव बिहारी के दोहों में नहीं पड़ता। दूसरी बात यह है कि भावों का उत्कृष्ट और उदात्त उदात्त स्वरूप बिहारी में नहीं मिलता है। उनकी कविता उनकी श्रृंगारी है, ठीक है, पर प्रेम की उच्च भूमि पर नहीं पहुंचती है, नीचे रह जाती है। कविता उन्होंने भले श्रृंगारी कही हो, लेकिन जो प्रेम की उच्च भूमि होती है वहां तक वो नहीं पहुंच पाती हैं, ठीक है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। आगे के कवियों के बारे में, आज चार कवियों के बारे में हमने पढ़ा प्रकरण दो में, आगे के कवियों के बारे में हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। आपका साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।